नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। 21 दिन के बाद सरकार की लॉकडाउन बढ़ाने की नहीं है कोई योजना, कैबिनेट सेक्रेटरी ने खबरों को बताया गलत। जी हां, देश में इस बढ़ती बीमारी के मामलों में दिन प्रतिदिन बढ़ोतरी होती जा रही है। इसी बीच केंद्र सरकार ने साफ कह दिया है कि देश में लगे 21 दिनों के लॉकडाउन को आगे और बढ़ाने की कोई योजना नहीं है। कैबिनेट सचिव राजीव गौबा ने लॉकडाउन को आगे बढ़ाने की रिपोर्ट्स को खारिज करते हुए कहा कि मुझे ऐसी रिपोर्टों को देखकर हैरानी हो रही है। सरकार लॉकडाउन का विस्तार करने की कोई योजना नहीं बना रही है। आपको बता दें कि देश भर में इस बढ़ती बीमारी के प्रसार को रोकने के लिए 24 मार्च की मध्यरात्रि से 21 दिनों के लिए लॉकडाउन का ऐलान किया गया है। मुख्यमंत्री केसीआर का दावा, अगले 9 दिन में इस बढ़ती बीमारी से मुक्त हो जाएगा तेलंगाना। जी हां, इस बढ़ती बीमारी की वजह से लॉकडाउन के बाद देश भर में प्रवासी मजदूर अपने गांव की तरफ पलायन कर रहे हैं। इस बीच तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने इन मजदूरों के लिए अपने ही राज्य में खास व्यवस्था की है। मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने स्पष्ट कर दिया है कि मजदूरों को तेलंगाना छोड़कर जाने की कोई जरूरत नहीं है। सरकार उनकी हर जरूरत को पूरा करने के लिए सक्षम है। मुख्यमंत्री ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हमारे राज्य में काम करने वाले भाई, फिर चाहे वो हिंदुस्तान के किसी भी कोने के हों, आपकी जिम्मेदारी हमारे पास है। आपको राशन से लेकर हर ज़रूरत की चीज़ें सप्लाई करना हमारा फ़र्ज़ है। उन्होंने कहा कि आप हमारे राज्य के विकास के लिए यहाँ आए हुए हैं, इसलिए हम आपको भाई बंधु समझते हैं। आप किसी चीज़ की चिंता न करें, आप तेलंगाना में आराम से रह सकते हैं। हम यहाँ जब तक आप रहेंगे आपका खर्च हम उठाएंगे। साथ ही उन्होंने घोषणा की कि हर आदमी को 12 किलो राशन दिया जाएगा, हर व्यक्ति को महीने के 2000 रुपये भी मिलेंगे। उन्होंने दावा किया कि अगले 9 दिनों में राज्य इस बढ़ती हुई बीमारी से मुक्त हो जाएगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 27 लाख मनरेगा मजदूरों के खाते में भेजे 611 करोड़ रुपए। जी हां, इस बढ़ती बीमारी के बीच लॉकडाउन के बीच उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राज्य के मनरेगा मजदूरों के लिए बड़ी मदद की है। सीएम ने प्रदेश के 27.5 लाख मनरेगा मजदूरों के खाते में 611 करोड़ रुपए ट्रांसफर किए हैं। सीएम ने लखनऊ में एक क्लिक के जरिए पैसे ट्रांसफर किए। इस दौरान सीएम योगी आदित्यनाथ प्रदेश के 75 जिलों के 75 मनरेगा मजदूरों से संवाद भी कर रहे हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पहले ही इस तोहफे का ऐलान कर चुके हैं। इस बढ़ती बीमारी को देखते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पहले प्रदेश के 20 लाख से अधिक दिहाड़ी मजदूरों को 1000 रुपए की पहली किस्त डीबीटी के माध्यम से उनके अकाउंट में भेज चुके हैं। सीएम ने बीते मंगलवार को 5 कालिदास मार्ग स्थित अपने सरकारी आवास से श्रमिक भरण पोषण योजना की शुरुआत की थी।
इस बढ़ती बीमारी की वजह से अमेरिका में हालात हुए बेकाबू, राष्ट्रपति ट्रंप ने 30 अप्रैल तक बढ़ाया लॉकडाउन। जी हां, अमेरिका में इस बढ़ती बीमारी को देखते हुए राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने सामाजिक दूरी वाले दिशा निर्देशों को 30 अप्रैल तक के लिए बढ़ा दिया है। ट्रंप ने इस बात की पुष्टि व्हाइट हाउस में आयोजित एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी। बात करें अमेरिका में इस बढ़ती बीमारी के बारे में तो यहाँ अब तक लगभग एक लाख सैंतीस हजार से ज़्यादा लोग प्रभावित हैं। राष्ट्रपति ट्रंप ने कहा कि हम अपने दिशा निर्देशों को 30 अप्रैल तक के लिए बढ़ा रहे हैं, जिससे इस बढ़ती बीमारी को धीमा किया जा सके। आप लोग जितनी अच्छी तरह से काम करेंगे उतनी ही जल्दी यह बुरा सपना खत्म होगा। दुनिया के जिन देशों में इस बढ़ती बीमारी का असर सबसे ज़्यादा देखने को मिला है उसमें अमेरिका का भी नाम शामिल है। अमेरिका में हालात लगातार खराब होते जा रहे हैं। दिल्ली से पलायन करने वाले मजदूरों को लेकर arvind kejriwal का बड़ा ऐलान, कहा अगर कोई मकान का किराया नहीं दे पाता है तो सरकार करेगी उसकी भरपाई। जी हां, इस बढ़ती बीमारी को लेकर 21 दिनों के लॉकडाउन के बाद दिल्ली से बड़े पैमाने पर मजदूर अपने घरों के लिए पलायन कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें अपनी रोजी रोटी के साथ ही रूम का किराया और खाने की चिंता सता रही है कि यह लॉकडाउन आगे भी इसी तरह रहा तो उनका क्या होगा। ऐसे में इन मजदूरों को रोकने को लेकर arvind kejriwal हर संभव कोशिश कर रहे हैं। इसी बीच उनकी तरफ से एक बड़ा ऐलान किया गया है कि यदि कोई मजदूर अपने घरों का किराया नहीं दे पाता है तो दिल्ली सरकार उसका मकान का किराया देगी।